हेलो एब्रिवान कैसे हो आप तो गाईज आज के वीडियो में मैं दूसरा पार्ट लेकी आई हूँ पहला पार्ट अल्रेडी अप्लोड हो चुका है यह दूसरा पार्ट है पहले पार्ट में मैंने यह ड्रेस लडू गुपाल जी को पहना के भी दिखाई है आज दूसरे प पीटिंग के साथ आती है और आप वीडियो के अच्छे से देखें बहुत ही आसान तरीके से चोली बनाई गई है सिर्फ यह वाले डिजाइन होने की वज़े से थोड़ी यूनिक लगती है और इजी मैथर से बनाई गई है और यह वाली कैप तो यह है बहुत ही प्यारी है और बहुत आसान तरीके से बनाई हैं बिगिनर्स के लिए खास जो मैंने यह वाला पैटर्न अपलाई किया है ना मैंने सिंपल पैटर्न अपलाई किया है तो देखिए कितनी शांदर कैप बन चुकी है तो चलिए इस वीडियो को भी शूरू करते हैं चुली बनाने के लिए 16 फंदे मैंने अपनी स्लाई पर लिए हैं राइट साइड है हमारी फंदे डालने के बाद पहले यह रो हम उल्टे फंदो किन कलेंगे ऐसे 16 फंदे हैं दो हो गए तीन चार पांच छे साथ आठ नौ दस ग्यारा बारा तेरा 14 15 और यह 16 राइट साइड से हमने 16 फंदे बुन लिये अब हम आगे है रॉंक साइड रॉंक साइड में पहला फंदा देखिए ऐसे न हमने इस तरह बुन लेना है अब न हम ब्रेड बनाने वाले हैं जो हमने फ्लेयर में बनाई है उसी तरीके से हमने यहां पर भी बनानी ह तो पहले हम कोई भी कलर लगा लेंगे, मैं यलो लगा लेती हूँ ऐसे हमने पीछे से दागा रख लेना है और ऐसे फंदा बना लेना है ऐसे लग गया हमारा जॉइंट हो गया अब एक फंदा वाइट का एक फंदा येलो कलर का तो अब हम वाइट कलर का फंदा बनाएंगे फिर से हम येलो कलर का बनाएंगे और वाइट कलर के दागे को दबा देंगे ये देखिए फिर से देखिए ये धागा हमने नीचे दबा देना है और ये वारा जिससे हमने बुनना है वो धागा हम उपर को तरफ लेके आएंगे ये फिर से देखिए इससे हमने बुन लिया है वाइट कलर से इसको नीचे दबा देंगे और ये उपर से हम ऐसे लेके आए है तो इसकी वज़ा से हमारी जो ब्रेड बन रही है न वो नहीं बनेगी ऐसे हमने दबाते हुए कि दोनों फंदों को बारी-बारी बुनते जाना है कि ऐसे करके 16 फंदे हैं हमारे 16 के 16 फंदों को हम बुल लेंगे नास्ट का फंदा रह चुका है हमारा इसको हम वाइट कलर से बना लेंगे अब हम आगे सीधी तरफ सीधी तरफ जो फंदा जिस color से हमने बनाया है उसको वापिस उसी color से बनाएंगे और पृपस है सैम रहेगा यह देखिए पहले हमने white color का फंदा था white color से बनाया अब हम yellow color का फंदा है तो उसको बनाएंगे white color के दाग़े को ऐसे दबा लेंगे और पीले धागे को उपर से लेके आएंगे अब हम इसको दबा लेंगे और वाइट कलर के धागे को ऐसे उपर से लेके आएंगे इसी दबाने की वज़ाए से ही हमारी जो ब्रेड बनती है ऐसे करते जाना है हमने और सारे फंदे जिस कलर के भी हैं, उसको उसी कलर से हमने बना लेना है आप वीडियो को ध्यान से देखिए, समझे उसके बाद बनाना चुरू कीए अगर आप चोली को प्लेन बनाना चाहते हो, वो भी बना सकते हो जैसे मैं यहाँ पर जैसे जितने कलर मैंने फ्लेयर में दिये हैं उतने ही कलर मैं चोली में देने वाली हूँ अब जैसा आपको अच्छा लगे आप वैसा कर सकते हो ऐसा करके हमारा लास्ट का फंदा रह चुका है येलो कलर का इस दाग को हम पहले पीछे कर लेंगे और white color का दाग अब पीछे लेंगे और इस फंदे को हम बना लेंगे सीधा क्योंकि दागा मुझे उल्टी तरफ चाहिए अब देखे पीले यह yellow color है न इसका तो मुझे अब कुशने चाहिए अब हमने उल्टी तरफ से सारी रो उल्टी उल्टी बनानी है white color से और इन दागों को मैं दबा दूँगी ताकि यह निकले ना है ऐसी हमने बीच बीच में दबाते जाना है पका हो जाएगा यहाँ पर और finishing दिया जाएगी तो ऐसा करते हुए मैं पूरी रो कंपलीट कर लूँगी रॉंग साइड को कंपलीट कर लिया है मैंने अब हम आ गए है राइट साइड राइट साइड में अब हम क्या करेंगे यही से हमारा पैटर्न बनना शुरू हो जाएगा यहाँ से आप गौर से देखिए उपर से तो हमने simply बना लिया चाहे उल्टा-उल्टा बना लो चाहे bread बना लो तो यहाँ से हम फंदे divide करेंगे यहाँ से हम फंदे के साथ जाली बनाना चुरू करेंगे और दो फंदे पहले और दो फंदे last के ये फंदे हम उल्टे बनाएंगे, लास्ट के दो फंदे उल्टे बनाएंगे, पहले दो फंदे उल्टे बनाएंगे, बीच में जितने भी फंदे आएंगे, सारे फंदो को हमने सीधा ही बनाना है, तो देखी करना क्या है, पहले दो फंदो को तो हम बना लेंगे उल्टा, ए सीधा बनाएंगे और दागा हमारा अपनी तरफ होगा तो आटोमेटिकली ऐसे करेंगे तो जाली आ जाएगी ये देखे जाली बना दी मैंने जाली डालनी जरूरी है जाली आप किसी भी तरीके से डाल सकते हो चाहे दागा रैप करके डाल दिये चाहे ऐसे ही डाल लीजिए तो एक फंदे के साथ मैंने जाली डाल दी फिर से दाग अपनी तरफ करेंगे दो फंदे सीधे बनाएंगे पहले फंदे के साथ जाली डाल देंगे ये देखिए पहले फंदे के साथ जाली डाली दूसरा फंदा मैंने सिंपल सीधा बना लिया हो गया फिर से देखिए, दो फंदे मैंने उल्टे बनाए, जाली डाली, एक फंदा सिम्पल सीधा बनाया, फिर से जाली डाली, दो फंदे मैंने सीधे बना लिए अब दाग अपनी तरफ करेंगे फिर से, इस फंदे के साथ जाली डालेंगे ऐसे जाली डाली, फिर से दाग अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे हम सीधे बनाएंगे, पहले फंदे के साथ जाली डालेंगे, एक, दो, तीन, चार, चार फंदे सीधे बना लिए, दाग अपनी तरफ करके, अब हमने जहां पर जो पार्ट बनाया है न, दो फंदे उल्टे जाली एक फंदा सीदा, दो फंदे सीदे फिर से जाले, ऐसे करके हमने फिर से सेम प्रसेस यहाँए पर रॉपीट करना है। चार फंदे मैंने बना लिए सीधे, दागा अपनी तरफ करेंगे, इस फंदे के साथ जाली डालेंगे, ऐसे, दागा फिर से अपनी तरफ करेंगे, दो फंदों के साथ जाली डालेंगे, पहले फंदे के साथ जाली डालेंगे, और दूसरा फंदा सिंपल सीधा बना लेंगे, सेम परसेस रपीट करेंगे लास्ट में आ चुके हैं हम ये एक फंदे के साथ हमने दोनों साइड जाली डाली है ऐसे जाली डाली ये देखी और दागा अपनी तरफ करेंगे ऐसे रैप कर लेंगे क्योंकि देखे अब हमारा दागा पीशे है और ये दो फंदों को हमने उल्टा बनाना है अब हम अगर ऐसे करके सीधा बना लेंगे तो जाली नहीं आएगी जाली आना जरूरी है तो क्या करेंगे ऐसे हमने धागा रैप कर लेना है नीडल पर और फिर दो फंदे उल्टे बनाने ऐसे करके अब हमारी राइट साइड से रो कम्प्लीट हो चुकी हैं रॉंग साइड में आ चुके हैं हम रॉंग साइड में पहला फंदा सीधा बना लेंगे और इन फंदों को हम उल्टा बनाएगे रॉंग साइड से हर बार जो भी रो होगी हमारी उल्टे फंदों की ही आएगी सीधी तरफ से आएंगे 4 फंदे हमारे उल्टे दो स्टार्टिंग में दो एंड में और बीच के सारे फंदे सीधे होंगे और जो हमारी बैक साइड की रोह होगी वो हर बार उल्टे आएगए यह देखें जितनी भी हमने जालियन ढालनी है न उनको भी हमने उल्टा ही बुन लेना है बैक साइड में हर बार आपको नहीं दिखाऊंगी ये एक बार में देख लीजिए क्योंकि जाली का फंदा भी हमें उल्टा ही बनाना है जाली का फंदा थोड़ा स्पार्ट हुआ आता है तो ऐसे हमें पता नहीं चलता यह देखी लास्ट का फंदा मैं सीधा बना लूँगी क्योंकि दागा मुझे इस तर्फ चाहिए पहली जाली हमारी कम्प्लीट हो चुकी है अब हम आ गए हैं दूसरी जाली पर पहले दो फंदे थे हमने बनाने हैं उल्टे यह हमारे पूरे परजेक्ट में ऐसे ही चलेंगे इनको हमने शोड़ना नहीं है अब यह फंदा जो है हमारा जाली से बढ़ा है दागा पीछे करेंगे इस फंदे को सीधा बनाएंगे जो भी फंदा हमारा जाली से बढ़ेगा उ प्पिर से दागह अपनी तरफ करके इस फंदे के साथ जाली डालेंगे और चार फंदे बना लेंगे सीधे एक दो टीन चार अब जाली से फंदे बढ़ रहें यहां पर पहले हमारे पास दो फंदे थे स्टार्टिंग में सिर्फ दो उल्टे थे एक जाली से बड़ा तो उसको हमने सीधा बना लिया अब बीज में जो हमारे जो बाजू के फंदे हैं ना दो थे तो दो के चार हो गया है जो चार होंगे वो शे हो जाएंगे ऐसे हर बार दो दो फंदे इंक्रीज हो पांच, छे, शे फंदे सीधे बनाएं, चार फंदे थे हमारे कमर के, दोनों साइड एक एक फंदा जाली से बड़ा तो शे फंदे हो गए, दाग अपनी तरफ करके, इस फंदे के साथ जाली डाल देंगे, ये चैन बन रही है हमारी नीचे से, अभी इस साइड रो में नहीं नजर आएगी, नेक्स रो में मैं आपको गहर से दिखाऊंगी, कि हमारी चैन बन रही है, और उस चैन को हमने ऐसे ही continue रखना है, और जब भी हम सीधी साइड आएंगे ना, तो उसके दोनों साइड हमने जाली डालनी होती है, दाग अपनी तरफ करेंगे, चार फंदे सीध बना लिया, पहली बार जब हमने ये देखी है, मैं इसको खोल लेती हूँ, और फिर से आपको दिखाती हूँ, पहली बार हमने क्या किया था, ये फंदा नहीं था हमारे पास, तो हमारे पास सिर्फ दो उल्टे फंदे थे, हमने ऐसे दागा किया था, और ऐसे जाली डाली दागा रैप करके अब क्या करेंगे अब हमारे पास एक फंदा सीधा है तो ऐसे करेंगे और इस फंदे को जब सीधा बनाएंगे तो आटोमेटिकली जाली आ जाएगी और दो फंदे जो हैं इनको उल्टा रख लेंगे ऐसे हमने पीछे जाना है यह फंदा वी उल्टा ही बनाया है मैंने सिर्फ दागा पीछे करने की वाज़ासे मैं इसको सीधा बना देती हूँ तो ऐसे हमारी दो जालियां कम्प्लीट हो चुकी हैं दो जालियां कम्प्लीट कर लेने के बाद रॉंग साइड में आ चुकी हैं रॉंग साइड में अब हम सारी रो को उल्टा उल्टा बुनके कम्प्लीट कर लें रॉंग साइड से हमने रो कम्प्लीट कर ली है अब हम र आना है अब देखिए यहां पर अब नजर आना शुरूर हो चुका है यह देखे चैन बनना शुरूर हो गई है एक होगी चैन और दूसरी चैन यहां पर बन रही है तीसरी यहां पर चौथी यहां पर चार चैन बन रही है चार चैन को हमने ध्यान में रखना है जब भी चैन तो उसके दोनों साइड हमने जाली डालनी ये देखे पहली बार ऐसे दाग अपनी तर्फ किया और चैन से जाली डालने अब चैन का फंदा तो एक हिये अब फिर से दाग अपनी त खर करेंगे और यहां Therapar जा लेंगे जो बाजू के फंदे होंगे उनके पर जाली डालेंगे शे फंदे हो गए हैं हमारे पास बाजू के एक दो तीन चार पांच और शे शे फंदे बाजू के हो गए यह देखिए चैन आ गई है फिर से दाग अपनी तरफ करके एक जाली यहां पर बना लेंगे दाग अपनी तरफ करके यहां प चार फंदे बढ़ चुके हैं दो जालियों में, तो आठ फंदे हो चुके हैं, पहले फंदे के साथ जाली डाल लेंगे, ऐसे करके, एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, आठ फंदे हो गए, दाग अपनी तरफ करेंगे, फिर से देखे चैन आ चुकी है, इसके इस साइड जाली डाली, दाग अपनी तरफ करके, इस साइड हमने शेफ हंदे बुनने हैं, और साथ में जाली डाल देनी, बहुत इजी पैटरन है, सिर्फ हाँ समझने की बात है, एक बार आपको बनाना आ गया ना, तो आप तो बहुत सारे प्रजेक्ट ऐसे ही बना सकते हो, यह देखे, शेफ अंदे बनाने के बाद, फिर से चैन आ चुकी है हमारी, इस साइड जाली डाली, दाग अपनी तरफ करके, दो फंदे सीधे, यह हमारा फ्रंट पल है, और दो फंदे उल्टे, राइट साइड से हमारी तीसरी जाली कम्प्लीट हो चुकी है, बैक साइड लुट हंी और बैक साइड से मैंने रोग कम्प्लेट कर ली है फिर से आए हैं हम राइट साइड में इस बार हम चौथी जाली बनाएं टोटल हमने पांच जालियां हम बनानी है चौथी जाली पर आ चुके हैं दो फंदे उल्टे दागा पीशे एक दो तीन तीन फंदे सीधे बनाएंग यह चैन जा रही है चैन के दोनों साइड हमने जाली डालनी है पहली जाली चैन का फंदा बुल लिया दागा अपनी तरफ करके यहां पर आठ फंदे हम बनाएंगे सीधे एक तो तीन चार पांच छे साथ और यह आठ देखी यह हमारे बाजू के फंदे जो आठ फंदे बन मैंने दो उल्टे और तीन सीधे बनाएं पांच फंदे होगे यह हमारे फ्रंट पल लेके हैं देखी जहां पर पांच हो जाएंगे लास्ट में हमारे पांच हो जाएंगे इस बाजू के हमारे आठ हो जाएंगे और जब हम पांच भी जाली डालेंगे तो जो आठ फंदे बनाए हैं यह हमने बनाने हैं दस दस इस बाजू के दस इस बाजू के और जो यहां पर पांच बनाए हैं इसको हम शे बनाएंगे साइड में शे रह जाएंगे बीच में हमारे फंदे दो दो बढ़ते जाएंगे तो धाग अपनी तरफ करके चैन डालेंगे और कमर के फंदे ये जो हैं उनको हम सीधा बना लेंगे एक दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस कमर के दस फंदे हो गए जब हम पांच भी डाली डालेंगे तो बारा फंदे हो जाएंगे क्योंकि पांच भी जाली मैं आपको नहीं दिखाऊंगी क्योंकि सेम है अब यह की जाली रह चु बनाएंगा तो फीर से हमने यहां पर बाजू के पहन दे बना रहे हैं आठ जो हमत्य हम अ उसको बना लूगी मैं जरी हमारे बाजु चल रहे हैं लास्ट में दो फंदे उल्टे रॉंग साइट से पूरी रो उल्टी जाएगी और इसी तरीके से आप पांच भी जाली भी बना लिए पांच भी जाली बनाने के बाद उसके बाद नेक्स्ट जो प्रसेस होगा वो फिर हम समझेंगे गौर से कि आगे हमने क्या करना है कैसे हम ने बाजू निकालनी है कैसे हम उनको बनाना है पांच जालिया हमारी कंप्लीट हो चुकी है अब देखिए ऐसे न हमें दो सेफटी पिंट चाहिए सेफटी पिंट का यूज मैं बताती हूं आपको कैसे करना है पहले दो फंदे तो उल्टे ही आएंगे हमारे एक दो दाग चार पांच पांच सीधे हो गए दो ये सात फंदे हो चुके हैं दो चार शेस साथ अब हमने जो बाजू के फंदे हैं हमारे उनको हमने सेफटी पिंट में उतार लेना है ऐसे देखिए ऐसे करके हम लेते जाएंगे दो तीन चार पांच छे साथ आठ नो दस 11 12 13 14 14 फंदे मैंने सेफटी में में ले लिए ये तो ले लिए ये देखिए ये चैन से लेके चैन तक इस चैन से शुरू किये मैंने क्योंकि बीच में सलाई में फंदे जो है ज्यादा क्लोज हो जाते हैं तो इस चैन से लेके इस चैन तक मैंने फंदे 14 फंदे मैंने ऐसे क्लोज करेंगे पहले फंदों को अगर हम दूर रखेंगे तो हमारा दागे में काफी गयप आ जाएगा गयप आ चुका है लेकिन मैं इनको पहले टाइट करूँगे ऐसे खींच के हम साथ साथ कर लेंगे अधर्वाइस बैक साइड में बहुत बुरा लगता है यह तो कमर के सारे फंदे जो हैं हमारे उनको हमें फ्रंट पल फंदों के साथ ले लेना है ऐसे देखिए हम कमर के फंदे जो वो भी बुन लेंगे और जब चैन आएगी न हमारी तो हम बुनना बंद कर देंगे चैन चैन आ चुकी है इस चैन से लेके इस चैन तक हमारे दो चार शे आठ दस बारा चोड़ा चोड़ा फंदे बनते हैं इनको हम दूसरी सेफटी पिन में ले लेंगे एक, दो, तीन, चार, पांच, छे, साथ, आठ, नो, दस, ग्यारा, बारा, तेरा, चोड़ा चोड़ा फंदे लिए और इनको लोग कर लिया अब हम आ गए हैं देखिए इस साइड फिर से इन फंदों को हमने उनके साथ जॉइंट कर लेने हैं पहले मैं क्लोज करूँगे इनको ताकि मेरा धागा लूज ना रहे और मैं टाइट करके इनको बुल लूँगे लास्ट के दो फंदे होंगे ना जो हमारे उनको हम उल्टा ही बनाएंगे और ये मैं बैक साइड से भी रो बताऊंगी आपको उसका रीजन मैं ये बताऊंगी ये देखिए बैक साइड में आ गया है न हम ये रो में देखिए हम बैक साइड में क्या करेंगे दो फंदे ना बंद करेंगे यहाँ पर दो फंदों का एक फंदा बनाएंगे पहले ये दो फंदे उल्टे बीच में हमारे आ जाएंगे दो, यह वेला दूसरा हो गया, तीन, चार, पांच, दो, चार, शे, शे फंदे बुनेंगे, जो सात्मा फंदा होगा, और उसके बाद एक फंदा आएगा, उन दो फंदों का हम एक फंदा बनाएगे, क्योंकि वो हमारे जो है, वो फ्रंट का फंदा है एक, और एक बैक से हमने लिया है, जिनमें अगर हम इनको लॉक नहीं करेंगे, तो इनमें गैप बना ही रहेगा, जब बाजू की सिलाई करते हैं, यहां पर एक हॉल बनता है, मोस्टली तो बनता ही है, मैं कर लेती हूँ, ऐसे लॉक कर देती हूँ, ताकि हमारा जो गैप है, वो खतम हो जा आ गए हमारे दो फंदे, दो, चार, शे, शे फंदे उस साइड शोड़ दिये, दो फंदो का हमने लॉक कर दिया, ऐसे देखी, यह हो गया, और यह फंदे तो हमारे उल्टे ही आएंगे, दागा पीशे कर लूँगे मैं, यह देखी मैंने डिवाइड कर लिए फंदे, यह ह हमारी बाजो निकल के आ गई, और हमारा फ्रंट पला और बैक साइड का है, जो मैंने इकठा कर लिया, अपना मैं चार सलाईयां डालूँगी, यहां पर, दो सीधी साइड से, दो उल्टी साइड से, चार सलाईयां डालने के बाद मैं सेम इसी तरीके से ब्रेड बनाऊंग यहां पर, कलर यह वाला नहीं लगाऊंगी, यहां पर मैं ग्रीन कलर लगाऊंगी, यहां फिर मैं रेड कलर लगाऊंगी, कोई भी कलर लगा सकती हो, तो उस कलर से मैंने नीचे बिलकुल एज में, जैसे यह हमारा एज बन रहा है, ऐसे एज में मैंने ब्रेड बनानी है, उसके बाद जो मैं वाइट कलर से रोव बनाऊँगी उसी में मैं फंदे बंद कर दूँगी, बहुत इजी है गाइस, इतना मुश्किल नहीं है, तो ऐसे मैंने ये चोली का कमर का हिस्सा कवर कर लेना है, उसके बाद हम देखेंगे कि बाजू कैसे बनाई जाती है, ये देख यहीं डाली, ब्रेड बनाके तुरांट उसके बाद मैंने बंद कर दिया, तो अब हम बाजू बनाएंगे, ये बाजू देखें, मैंने एक बाजू बना ली है और इसमें मैंने रेड कलर लगाया है, तिनों कलर आग चुके हैं हमारे, तो अब हम क्या करेंगे, ये देखें इस सेफटी पिन में से हमने फंदे निकालने शुरू कर देने, सारे फंदे ले लेंगे हम, ऐसे करके हमने एक एक करके फंदे निकालते जाना है, तो सारे फंदे मैंने ले लिए नीडल में, अब हम क्या करेंगे, इसमें वाइट दागा जॉइंट करेंगे, तो ऐसे हमने दागा ले लेना है, पहले नीडल डाल लेंगे, स्टिच में, और लूप बनाके धागे को जॉइंट कर लेंगे, सिर्फ हमने चार सलाइयां डालनी है, वाइट कलर से, दो सीधी, दो उल्टी, और साथ में ये धागा दबाते हुए जाएंगे, ताकि पक्का हो जाए, बाद में इससे ना पता ही नहीं चलता कि हमने धागा जॉइंट किया है, तो कहां से किया है, ऐसा करने से, उल्टी साइड से तो नजर आएगा ही, लेकिन जो फंदे लूज हो जाते हैं अगर हम नहीं दबाते, वो प्रॉब्लम नहीं आती इसके साथ, तो ऐसा करते हुए हमने इस धागे को दबा देना है, बस यहीं से दबा देंगे, एक्स्ट्र मंधागा लगा रहे हैं, उसको हम काउंट करेंगे, और 14 फंदे हैं मेरे पास, क्योंकि 14 फंदे ही हमने लिये थे, यह हो गई हमारी उन्टी साइड से दूसरी रो, बाजू में पूरी दिखा दूँगी आपको बना के, सिर्क ब्रेड बनाना नहीं दिखाऊंगी, वो मंध साइड से लगाना है, दो सलाहिया हो चुकी है हमारी, अब यह तीसरी सलाहिया, एक बाजू मैं इसलिए बना के दिखा रही हूं, कोई डाउट ना रहे, कि हमने कई बार होता है, दिखाने में और बताने में फर्क आ जाता है, तो वो प्रॉब्लम नहीं आने चाहिए आपको, यह हमारी तीसरी हो गई, सीधी तरफ से, और ब्रेड बनाना तो आपको आता चोली शुरू की थी, तो भी मैंने आपको दिखाया कि कैसे बनाना है, यह दिखिए, यह हमारी फोर्थ रो है, सिर्फ हमने यह चार से लाइगा ही डालनी है, दो सीधी साइड से, दो उल्टी साइड से, इस फंदे को ना हमने सीधा बुने दागा पीशे कर लेना है, और देखिए, रेड कलर लगाएंगे, पहला फंदा तो हम वाइट कलर से ही बनाएंगे, क्योंकि हमारे पास अल्रेड है, दूसरे फंदे में हम लगा लेंगे, यह देखिए, हम सीधी साइड से लगा रहे हैं, चोली में भी मैंने सीधी साइड से ही लगाया है, इसमें हो सकता है मुझे, यह हम उल्टी साइड मे पी रोब ना रहे, अब देखिए, जब धागा हमारा दोनों धागे, सीधी साइड आ गया है, तो क्या करेंगे इसका हल, इस धाग कैसे पीछे ले जाएंगे, पीछे ले गए, थोड़ा टाइट कर दिया, और वही तरीका यह देखिए, एक फंदा वाइट से, एक फंदा से, तो ऐसे देखिए, हमने सारे फंदे बना लेने, यह हमारी राइट साइड से रोह होगी, धागे हमने इसी साइड रहने देने हैं, और अब हमने सीधा बनेगे, पहले हम उल्टा बनते आए ना, सीधी साइड से, उल्टी साइड से हम, ऐसे सीधा सीधा बनेगे, तो हमारी ब्रेट जो है, सीधी तरफ आएगी, ऐसे देखि एक फंदा वाइट का, जो वाइट का है उसको वाइट के साथ, जो रेड है उसको रेड के साथ तो ऐसा करते हुए हम रोग कम्पलीट कर लेंगे और बाइंड ओफ करतेंगे साथ में तो इतने फंदे रह चुके हैं, मैं इनको भी ऐसे ही कम्पलीट कर लूँग जैसे मैंने ये बनाया है तो हमारी दोनों बाजू बनके रेडी हो चुकी है, एक बाजू को मैंने अल्रेडी स्लाई कर लिया है और इसके लिए मैंने नीडल में धागा डाल लिया है, तो देखिए इसको हमने उल्टी साइड से ही सलाई करना है पहले हम स्टार्टिंग में पक्का कर लेंगे, अधरवाईज धागा जो होता है ना, वो स्टिच हमारा जो हमने फंदा बनाया होता है, उसके साथ खिंचता रहता है जैसा कि हम इस तरीके से धागा शोड़ते हैं, तो इसलिए मैं पहले पक्का कर लेती हूं और ऐसे हम स्लाई करते हूं वे जाएंगे, दोनों साइड से निडर निकालते जाएंगे और स्लाई कर लेंगे यहां तक करेंगे हम, यहां तक हमारी होल नजर आ रहे है बहुत आसान तरीके से स्लाई हैं यह इससे ज्यादा इसान तो हो इन्हीं सकती कोई भी क्योंकि और तरीके भी हैं लेकिन वह काफी बड़े प्रजेक्ट जब होते हैं हमारे तो उनके लिए होते हैं तो ऐसे प्रजेक्ट तो हम ऐसे ही सलाई कर सकते हैं तो देखिए सलाई हो चुकी है अब हम इस दागे को बंद कर देंगे थोड़ा सा पीछे ही ले जाएंगे अधरवाई ये बीच में से निकलता ही रहेगा जो स्टीच हमने भरे है न अभी उनी के बीच में से निकालने है तो ऐसा करते हुए हम ये देखे बंद कर देंगे और दागा कट कर देंगे यह देखिए अब हम इसको सीधा करते हैं बहुत ही शानदार चोली बनकर एड़ी होई है तो थी कलर का कॉम्बीनेशन है बीच में यह देखिए यह हाई नेक बन चुका है हमारा जो हमने उपर ब्रेड बनाई है इसी की वज़ा से हमारा यह हाई बनाई है अगर हम कई बार करते हैं स्सार्टिंग में जाली बनाना शुरू करते हैं तो उससे थोड़ा लुक और चेंज हो जाता है तो देखिए हमारी चोली बन चुकी है तो बहुत शांदार त्रीके से बनी है यहाँ पर हम टिच बटन लगा देंगे बाद में अब हम बनाने के लिए देखिए यहाँ पर मैंने ना 24 फंदे लिए हैं अपने नीडल पर दो चार शे आठ दस बारा चौदा सोला अठारा बीस बाइस चौविस चौविस फंदे लेके मैंने छे सलाइयां डाली है एक दो तीन तीन दार या निकल के आई हैं इसका मतलब है कि शेस सलाइयां आई है तो तभी हमारी जो है तीन दार या अब हम इसकी उल्टी साइड है उल्टी साइड से हम दूसरा कलर लगाएंगे कि कलर कोई भी लगा लीजिए इसि मैं यहां पर लगा लेकर है अब हम उल्टी साइड से रेड कलर लगा के रेड कलर के फंदे हम बनाएंगे वाइड कलर कता condition करेंगे यह इन पर रहने देंगे क्योंकि उसकी जुरूरत हमें बाद में पढ़ेगी तो ऐसे हमने रेड कलर को दबा देना है और जो पूरी से रोग कंपलीट कर लेने के बाद राइट साइड में आ चुके हैं राइट साइड में देखीएगा क्या करेंगे पहले फंदे को हमने ऐसे सिंपल उल्टा बुन लेना है एक पहला एक लास्ट का फंदा हम सिंपल सीधा बनेंगे सिंगल अब देखिए दागा अपनी तरफ है तो इस फंदे को हमने पहले उल्टा बनाया दागा पीशे किया और बाद में इसको सीधा बना लिया ठीक है फिर से दागा अपनी तरफ करेंगे पहले इसको उल्टा बनाया दागा पीशे किया और इसको सीधा बना लिया एक फंदे के हमने दो फंदे बना देने, फिर से दागा अपनी तरफ करेंगे, इस लूप को हमने गिराना नहीं है, दागा पीशे करके इसी के बीच में से हमने दूसरा फंदा निकाल लेना है, फिर से दागा अपनी तरफ किया, पहले फंदे को उल्टा बनाया, लूप को ग तरीका ये है कि आप एक फंदा उल्टा बना लीजिए एक ऐसे फिंगर सिलूप बना के बना दीजिए ये भी तरीका है लेकिन ये तरीका मैं यूज नहीं करती मुझे पसंद नहीं है ये उसके बाद देखिए अब हमना मैंने पहले क्या किया पहले इस फंदे को उल्टा बन लेंगे या फिर ऐसे ही कर लीजिए आप दागा अपनी तरफ करके पहले उल्टा बनाईए दागा पीशे कर लीजिए और एक फंदे को सीधा बना लेजिए तो ऐसा करते हुए हमने पूरी रोग कंप्लीर कर लेनी दो तरीके बताए हैं आपको जो अच्छा लगे आप उसी तरीके से वंधे बढ़ा सकते हो लास्ट पा पांदा हम सीधा उल्टाही बुनेंगे इसमें हम कोई नहीं भड़ाएंगे मैंने सारे फंदों का डबल कर लिया सिर्फ दो फंदे शोड़ के 24 पंदे से मेरे पास दो फंदे शोड़े तो 22 का डबल करेंगे तो 44 हो जाएंगे रेड कलर का अभी हम कट नहीं करेंगे और ना ही हम वाइट कलर को करेंगे बस तीसरा कलर लगा लेंगे तो ऐसे देखिए हमने न जो च्छारीज बंदे हैं पहले तो हम उल्टी साइड से बुनेंगे उसके बाद हम सीधी साइड से बुनेंगे इनको 46 फंदों को ना तो अभी हम कोई फंदा कम करेंगे ना ही बढ़ाएंगे तो देखिए पहले मैं ऐसे धागे को दबाते वे जाओंगी और इस रो को कम्प्लीट कर लोंगे उल्टी साइड से उसके बाद सीधी साइड से मैं उल्टा उल्टा बुनते हुए वापिस आ जाओंगे तो चलीए मैं इतना बना लेते हूँ उल्टी और सीधी साइड से मैंने येलो कलर को कम्प्लीट कर लिया है' अब हम फिर से हुआपस आयए हैं येलो कलर मैंने कट कर दिया है अब हम यहाँ पर ग्रीन कलर लगा लेंगे तीन कलर थे हमारे पास वाइट कलर तो बेसिक कलर था हमारा तीन कलर को कॉम्बिनेशन था तो मैं तीनों का यहां पर टच देने वाली हूँ जैसे मैंने येलो कलर को दबाते हुए पहले उल्टी साइड से रो कंप्लीट की उसके बाद मैंने राइट से रो कंप्लीट की सेम तरीके से हमने ग्रीन कलर की भी इसी तरीके से करनी है ऐसे करके दागे दबाते जाओंगी मैं ताकि ये बाद में निकले न और उल्टी साइड भी हमारी फिनिशिंग बनी रहे तो ऐसे देखे मैंने साथ साथ में दागे भी दबाते जाना है पहले उल्टी साइड से रो कम्प्लीट कर लेनी है उसके बाद मैंने राइड साइड से कम्प्लीट कर लेनी है यह देखे यहा रॉंग साइड से मैंने लगा लिया रेड कलर जब हम राइट साइड में तो मैंने फंदे बढ़ा दी उसके बाद हमने रॉंग साइड से येलो कलर लगाया और दो सलाइया उसकी बना ली रॉंग साइड से बाद में मैंने ग्रीन लगा दिया दो सलाइया मैंने उसकी बना ल की हो राइट साइड में अब हम क्या करेंगे पहले फंदे को हम सीधा बना लेंगे पहले हमने यहां तक उल्टे उल्टे फंदों का बनाया है अब हम सीधे फंदों का बनाएंगे ऐसे दागा रैप किया दो फंदों का एक फंदा बना देंगे जाली डालनी है और साथ में दो दो फंदों का एक फंदा बना देगे दागा रैप किया दो फंदों का एक फंदा बना देगे फिर से दागा रैप करके जाली डाली दो फंदों का एक फंदा बना देगे यहां पर ना तो कोई फंदा बढ़ रहा है ना ही फंदा कम हो रहा है फंदे पूरे ही रहेंगे तो ऐ ऐसे जाली डाली और दो फंदों का एक फंदा बना दिया या फिर ऐसे धाग आपनी तरफ कर लीजिए और दो फंदों का एक फंदा बना दिये ऐसे भी जाली आ जाती है आती जाली है जैसे मरजी डाल दीजिए तो ऐसा करते हुए मैं पूरी रोग कंप्लीट कर लोंगी रॉ हम सिमपल सीधा बुनेंगे जब मैंने जाली डाल यहां पर फंदें बढ़ाए थे पहला और लास्ट का फंदा मैंने सिंगल बुना था बीच के वाइस फंदों में मैंने फंद बढ़ाय थे डबल किया थो तो अब हम वे सेम तरिके काना है दो दो फंदे हमने single बुनने हैं, पहला और last का, और बीच में जो हमारे होंगे न, फंदे उनको हमने ऐसे डबल, दो का एक करते जाना है, ऐसे दो का एक किया, फिर से दो फंदे लेंगे, और दो का एक कर देंगे, इस तरीके से कर लेते हैं, ऐसे दो का एक किया, फिर से इस साइ जैसे कि मैंने यहां पर 24 फंदे कास्ट आन किये थे मैं 24 फंदे ही रखोंगी आप कितने फंदे रख रहे हो आपने वापिस उसको उसी कंडिशन में लेके आना है अपना पैटरिन बनाने के बाद है तो ऐसा करते हुए मैं पूरी रोग कंप्लीट कर लूंगी ऐसे देखिए हमारे फंदे कम होते जा रहे हैं फंदे कम करने के बाद मैंने यहां पर चार सलाईयां डाली हैं सीधे सीधे और उल्टे फंदों के सीधी तरफ से सीधा उल्टी तरफ से उल्टा दो सीधे डाली हैं सीधी तरफ से दो उल्टे तरफ से उल्टी अब फिर से क्य क्या करेंगे हमने फंदे कम करने हैं तो क्या करेंगे सेम त्रीक के से हमने पहला फंदा ऐसे बुन लिया सिम्पल सीधा और बीच के जितने भी फंदे होगे ना हमारे सब का दो का एक कर देना है कि ऐसी देखी लास्ट का एक फंदा हम जो है वह सिंगल बुनेंगे उसको हम डबल नहीं करेंगे क्योंकि उसके साथ पहली बात तो बची गई नहीं डबल करने के लिए तो ऐसा करते हुए मैं पूरी रो कंप्लीट कर लूँगी और उल्टी तरफ से उल्टी रो कंप्लीट क करेंगे some मैं आहिं हूं राइड साइड पहला और लास्ट का फंदा हम बंदेंगे सिंगल और बीच के जित्ने भी फंदें होंगे उनको हम दो काइक करके बंद कर देंगे तो ऐसा करते हुए यह देखिए दो का एक किया यह फिर से दो का एक किया थोड़े से फंदे बचेंगे उनके बीच में से हमने धागा निकाल के उनको बंदगार देना है यह देखिए ऐसे अब हम इन फंदो के बीच में से ही न नीडल इंसर्ट करेंगे थोड़ा न लंबाधा का कट कर लेंगे इसी दागे से हम कैप की सलाई कर देंगे ऐसे सारी फंदे हम सुई में ले लेंगे और बीच में से निकाल देंगे यह बहुत आसान तरीका है फंदों को बंद करने का और देखिए अब हम क्या करेंगे अब हमने ऐसे करके सलाई कर देना है इनको यहां से लेके यह हम रोट फbersी करेंगे ऐसे सिलाई करेंगे कि कलर से कलर हमारा मैच हो जाए देखे पहले इन फंदों को अच्छे से टाइट कर लेंगे और यही पर अच्छे से टक कर लेंगे क्योंकि होल तो बनेगा नहीं हमारे पास फंदे बहुत कम थे ऐसे करके हमने नीचे से ऐसे खंदा लेना है और स्लाई करते हूँ जाना है अब हम ना रेड कलर से रेड कलर मेंच करवाएंगे क्योंकि बाद में इसका भी रोल है यो कलर हमने लगाए है अब हम ग्रीन कलर से ग्रीन कलर मेंच कर लेंगे क्योंकि उल्टी साइड तो हमें अच्छे से नजर आता नहीं है आगे पीछी हो जाता है दागा यह हो गया अब येलो कलर से येलो कलर मेंच करेंगे बहुत अच्छा टॉप बनने वाला है जैसे राजे महाराजे पहनते थे ना बड़ा सारा टॉप वह वाला हम बड़ा सारा टॉप बना रहे हैं अब हम एजली यहां तक बंद करतेंगे इस यहां पर नोट दे देंगे और वापिस जाएंगे यहां तक बीच बीच में हमने दागे निकाले हैं ना उन्हें के बीच में से वापिस जाएंगे थोड़ा ना उपर दागे को कर देंगे और दागा निकालके इसको कट कर देंगे सिलाई तो हो गया हमारा अच्छे से तो देखी मैंने कैप को सिलाई करके ऐसे सीधा कर लिया है तो इस शेब में हमारी जो कैप है बन जाती है एक लट्टू जो होता है न टॉप होता है तो उसी तरीके से हमारी बन जाती अब हम क्या करेंगे अब हमने थोड़ा ऐसे पकड़ना है इसको ऐसे पकड़ लेना है अब हम ये वाली रेड रो है और ये वाली रेड रो है इनको हमने स्टीच करना है स्टीच करना है कैसे अन्दर की तरफ से हम एक ऐसे दागा निकाल लेंगे हैं मैं नोट्ट दे लेनी हैं हमने पहले अब चोटे-चोटे स्टिच लेने है रेड कलर लेने हैं बिलकुल same दागा मैंने डाला इसलिए मैंने 2 वो तो डाली थी Biz एक एक जिव मैंने विवीच में येलो और करी कुम कि हमें सो बैं जाता है तब पता चलता है कि हमने क्या करना 做 पहले जब तक हमारा प्रजेक्ट पूर नहीं हो जाता पता नहीं चलता स्सुद्यीशचा करके में नीचे से भी red color से stitch उठाना है और उपर से भी red color से white color हमारा भीच में नहीं आना चाहिए ऐसे करके हम सारे round गूम जाएंगे और इसको sly कर लेंगे तो चलिए मैं इतना कर लेती हूँ इस तरीके से हमने sly करते जाना है यहां से ऐसे का तो जो कैप है हमारी इस तरह से बैढ जाएगे इस तरह से यहां पर हम यहां से ऐसे पहनाएंगी यहां से ऐसे पहनाएंगे काफी देखने में हाल चोटा लग रहा है देकिन भूल्क के साथ ऐगा और यह एक टॉप की तरह बन चुकी है बहुत ही शांदार shape में और unique तरीके से मैंने बनाई है और अलग है ये मेरे जो मैंने जतनी वी आज तक cap बनाई है सबसे अलग तरीके से बनाई है सारे कलर का मैंने कॉंबिनेशन इसमें दिया है तो ऐसे ही देखिए हमारी जो ड्रेस है बन चुकी है पूरी मैंने स्टिच का लिया है चोली को और टिच बटन भी लगा लिए सारे में तो देखिए कितनी शांदार ड्रेस बनी है बहुत ही शांदार है और फुल फिटिंग के लगते हुए जाईएगा बैल आइकन के साथ अगर आप चैनल पर और डी बने हुए तो बहुत-बहुत शुकरिया तो ऐसे ही स्पोर्ड करते रहिए नए नए वीडियो देखने के लिए चैनल पर बने रहिए so thanks for watching my video मिलके एक नई वीडियो के साथ बाब बाई